Hello students, welcome back my YouTube channel drawing 78। बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे विद्युत बल्ब का चित्र बनाना। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। बल्ब बनाने के लिए देखिए, लगभग हम पेज के बीचों बीच एक बारीक लाइन खींच लेते हैं ताकि हमारा चित्र टेढ़ा ना हो। अब इसी लाइन पर हम दो वृत्त खींचेंगे। एक की त्रिज्या होगी चार सेंटीमीटर, जबकि दूसरे वाले की होगी दो सेंटीमीटर।
पहले तो हम प्रकार में चार सेंटीमीटर दूरी ले लेते हैं और फिर इस लाइन पर कहीं भी नीचे की ओर प्रकार की नोक रखकर एक वृत्त खींचते हैं।
देखिए, इस वृत्त की त्रिज्या हो गई चार सेंटीमीटर, यानी इसका व्यास हो गया आठ सेंटीमीटर। अब देखिए, हम प्रकार में लेंगे दो सेंटीमीटर की दूरी और इस वृत्त को जहां ये सीधी लाइन काटती है यहीं पर प्रकार की नोक रखकर एक और वृत्त खींच देंगे। अब इस लाइन के दोनों ओर इस वृत्त पर हम एक एक बिंदु लेंगे जिनके बीच की दूरी लगभग तीन सेंटीमीटर होगी, यानी लाइन के एक ओर होगी 1.5 सेंटीमीटर, दूसरी ओर भी 1.5 सेंटीमीटर। इन दोनों बिंदुओं से लगभग एक एक सेंटीमीटर ऊंची दो लाइनें खींचते हैं। अब हम इन दोनों बिंदुओं को एक तिरछी लाइन द्वारा मिलाते हैं जो कि इस लाइन से कम तिरछी होगी। इतनी ही तिरछी ऊपर वाली लाइन भी रखते हैं। वृत्त की इस लाइन को हम इरेज कर देंगे। अब इन दोनों सिरों से लगभग आधा आधा सेंटीमीटर लंबी तिरछी लाइनें हम खींचते हैं। इस प्रकार इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी लगभग दो सेंटीमीटर रह जाती है। इनको हम आपस में मिला देते हैं। अब हम इन दोनों बिंदुओं से इनके बीच की दूरी के बराबर यानी कि लगभग दो दो सेंटीमीटर लंबी दो लाइनें खींचते हैं। इन दोनों बिंदुओं को भी हम उतनी ही तिरछी लाइन द्वारा मिलाते हैं जितनी तिरछी ये लाइनें हैं। इस बीच वाली लाइन को हम इरेज कर देते हैं।
देखिए, बल्ब का ये हिस्सा तो कांच का बना हुआ है, जबकि ये ऊपर वाला हिस्सा एल्यूमिनियम का बना होता है।
यहाँ पर देखिए एक पिन इधर और एक इधर निकली होती है, जो कि बल्ब को होल्डर में लगाए रखने में सहायक होती हैं। अब देखिए कैसे हम इन दोनों सर्किल को आपस में मिलाकर बल्ब बनाते हैं। देखिए इस लाइन को मैंने बिल्कुल सीधी न रखकर थोड़ा नीचे की ओर दबाते हुए मिलाया है। ऐसे ही यहाँ भी रखेंगे।
अब हम इन दोनों वृत्तों को इरेज कर देंगे।
इस प्रकार देखिए बच्चों, बल्ब का बाहरी आकार तैयार हो जाता है। अब हम इसके अंदर का वह भाग बनाएंगे जो कि कांच का ही बना होता है और हमें बाहर से दिखाई भी देता रहता है। इसी के बीच तांबे के दो तार लगे होते हैं जिनसे कि करंट आता है। यहाँ से कांच का एक पतला हिस्सा और निकला होता है जिससे निकलने वाले दो पतले तार फिलामेंट को सपोर्ट प्रदान करते हैं।
अब हम दोनों तार बनाते हैं जिनसे कि करंट आता है।
इन्हीं दोनों तारों के बीच बल्ब का फिलामेंट होता है जो कि जलने पर तेज रोशनी देता है।
देखिए इस स्प्रिंग को सपोर्ट देने के लिए दो हल्के तार यहाँ से और लगे हुए हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, बल्ब बन जाता है। अब हम इसकी शेडिंग करेंगे। देखिए शेडिंग की शुरुआत हम ऊपर से करेंगे। ये हिस्सा तो बिल्कुल काला होता है, इसको काला कर देंगे।
तो इस प्रकार देखिए बच्चों, विद्युत बल्ब का चित्र बनकर तैयार हो गया है। यदि आपको हमारा चित्र पसंद आया है तो इसको लाइक करें, वीडियो को अपने मित्रों में शेयर करें और चैनल को यदि आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें। धन्यवाद।